हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel US classes. और ये वीडियो जो हमारा वो क्लास ट्वेल्थ मैथ्स के स्टूडेंट्स के लिए है। और इस वीडियो में हम transpose of a matrix, transpose of a matrix, symmetric matrix, skew symmetric matrix और इनकी प्रॉपर्टीज के बारे में स्टडी करने वाले हैं, ठीक है ना। तो Transpose ऑफ ए matrix की डेफिनेशन को लिखने से पहले मैं यहाँ पर आपको एक एग्जांपल देना चाहता हूँ Transpose ऑफ ए matrix का, कि अगर कोई भी मैट्रिक्स हमें गिवन है तो उसका हम Transpose उस मैट्रिक्स का किस तरह से फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है ना। उसको समझने के बाद डेफिनेशन को बड़ी आसानी से आप समझ सकते हैं, ओके। तो first of all we consider a matrix A. यहाँ पर आपने कोई भी एक मैट्रिक्स लिखा one two three four five six, no matter किस ऑर्डर में लिखा हुआ है, मैट्रिक्स होना चाहिए आपका, ठीक है ना। और ऑब्वियसली आप यहाँ पर बड़ी आसानी से समझ सकते हैं जो इसका ऑर्डर है वो टू इंटू थ्री है। अब Transpose ऑफ matrix से अगर ये लिखना हो तो पहले तो मैं आपको बता देता हूँ इसका नोटेशन जो होता है वो ए टी और ए डैश दोनों नोटेशंस होते हैं। आप ना इसको ए की पावर टी भी लिख सकते हैं, पावर पे लगा हुआ टी, और ए डैश भी लिखते हैं। कई बुक्स में ए डैश लिखा हुआ है, कई बुक्स में ए की पावर टी लिखा हुआ है, तो दोनों का मीनिंग ही सेम है यहाँ पर, ठीक है ना। और इसको हम कैसे फाइंड आउट करते हैं, इसका सिंपल सा इसके रो और कॉलम्स को आपस में इंटरचेंज कर देते हैं, ठीक है ना। क्या करने वाले हैं हम इसमें, रो और कॉलम्स को इंटरचेंज करने वाले हैं। यानी जो इस मैट्रिक्स का रो वन होगा वो यहाँ पर सी वन हो जाएगा, जो इस मैट्रिक्स का रो टू होगा वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सी टू हो जाएगा। यानी रो और कॉलम्स को आपस में इंटरचेंज कर देंगे। तो देखिए आप जरा, जो फर्स्ट आप किसी को भी कंसीडर कर सकते हैं, जैसे आर वन को अगर आप आर वन का रेफरेंस आर वन के रेफरेंस से भी इसको लिख सकते हो, सी वन के रेफरेंस से भी लिख सकते हैं। मीनिंग सपोज कि अगर हमने इसको फर्स्ट रो है, इसको हमने फर्स्ट कॉलम लिख दिया वन टू थ्री, ये सी वन हो गया। सेकंड रो है तो सेकंड कॉलम, बस इसका आपको ध्यान रखना है, बस थर्ड रो है नहीं हमारा, बट इसका आपको ध्यान रखना है कि अगर आप रेफरेंस रो का ले रहे हैं तो फिर रो का ही रेफरेंस लेना है। ऐसा नहीं कि इधर तो आर वन का रेफरेंस ले लिया, फिर सेकंड में क्या किया आपने सी वन का रेफरेंस ले लिया, ये गलत हो जाएगा फिर आपका। इसको आपको जो है वो ध्यान रखना है। फिर से एक बार रिपीट कर रहा हूं, अगर आप रो का रेफरेंस से लिख रहे हैं इसको, जैसे आर वन को आपने सी वन बनाया, इस मैट्रिक्स का आर वन लिया, इसको सी वन में लिख दिया, इसका are to लिया, इसको हमने सी टू में लिख दिया, यानी one two three one two three column में सेकंड रो आपका सेकंड रो है वो इसमें सेकंड कॉलम बन जाएगा। और ऑर्डर जो आपका है वो देख सकते हैं आपका कि रिवर्स हो गया है ऑर्डर, यानी Transpose ऑफ matrix में जो ऑर्डर है मैट्रिक्स का वो क्या होता है, रिवर्स हो जाता है। अगर सपोज that A matrix हमारा टू इंटू थ्री ऑर्डर का मैट्रिक्स है तो Transpose ऑफ ए क्या हो जाएगा हमारा, थ्री इंटू टू ऑर्डर का मैट्रिक्स हो जाएगा। सेकंड थिंग मैं आपको इसमें यह भी बता रहा था कि अगर आप इसको कॉलम के रेफरेंस से लिखते हैं, जैसे हमने सी वन जो है आपका, फिर से देखिए आप जरा, इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, जैसे सी वन आपका है वन फोर, इसको हमने आर वन लिख दिया वन फोर, सी टू आपका जो है यहाँ पर कॉलम सेकंड जो है वो कॉलम रो सेकंड हो जाएगा आपका टू फाइव। इसी तरह सी थ्री जो है वो आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर आर थ्री। तो आप देख सकते हैं दोनों सेम है।
बस आपको इसका ध्यान रखना है कि अगर आप रो का रेफरेंस लेकर लिख रहे हैं तो Transpose किसी मैट्रिक्स का तो रो के रेफरेंस से लिखिए, अगर आप कॉलम के रेफरेंस से लिख रहे हैं फिर उसको रो कॉलम के रेफरेंस से ही आपको कंप्लीट करना है, इसका ध्यान रखना। कई बच्चे ना इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं और फिर गलती करते हैं। अब बात आती है कि इसके मैट-, इसके, इसकी डेफिनेशन को हमें किस तरह से लिखना है। तो डेफिनेशन को देखिए, ये तो हमारा एग्जाम्पल हो गया। अब इस एग्जाम्पल के बाद हम डेफिनेशन को बड़ी आसानी से लिख सकते हैं। तो transpose of a matrix, transpose of a matrix consider A is denoted as A dash और ए टी, ये आपको मैंने बता दिया था यहां पर, एंड ऑब्टेन्ड फ्रॉम ए, यानी ये हमें जो है ए डैश और ए टी जो है वो ए से ही ऑब्टेन्ड होगी by interchanging rows and columns, यानी रो और कॉलम्स को इंटरचेंज करने पर ये मैट्रिक्स हमें मिलता है, जो कि मैंने यहाँ पर वही किया है, यानी रो और कॉलम्स को आपस में क्या कर दिया, इंटरचेंज। फाइनली यही हमारी डेफिनेशन होगी, जो कि बड़ी आसानी से आपको समझ में आने वाली है। अगर इस डेफिनेशन को मैं पहले लिख देता उसके बाद एग्जाम्पल देता तो थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम आता है, पता नहीं सर क्या लिख रहे हैं। जब तक ये मैं एग्जाम्पल ना दे देता आपको तब तक ये डेफिनेशन का मीनिंग आपको समझ में नहीं आता। ठीक है, I hope कि ये क्लियर हो गया होगा आपको। अब हम बात करने वाले हैं इसके प्रॉपर्टीज, यानी properties of transpose of matrix, यानी कि इसकी प्रॉपर्टीज क्या होती हैं। अगर आप इसको नोट करना चाहते हैं तो इस वीडियो को पॉज करके बड़ी आसानी से आप इसको नोट कर सकते हैं। ओके, अच्छा, कई बच्चों को कंफ्यूजन होगा कि सर अगर वन बाई वन का मैट्रिक्स लिखा हुआ है, एक और बता देता हूँ, सेकंड एग्जांपल लिख सकते हैं कि ये इसका वन बाई वन मैट्रिक्स है, तो इसका सपोज that ये है, तो इसका ए डैश जो हमारा है वो क्या होने वाला है, तो ए डैश भी आपका यही हो जाएगा। इसका ऑर्डर रिवर्स करेंगे क्योंकि भाई वही इसका कॉलम और रो वही है, तो बड़ी आसानी से आप समझ सकते हैं कि ए डैश भी आपका टू होने वाला है। यानी यहाँ पर आप कह सकते हैं ए डैश ए के इक्वल हो जाएगा, नो प्रॉब्लम, तो ए डैश ए के इक्वल हो सकता है, ऐसा कुछ हार्ड एंड फास्ट नहीं है कि ए डैश ए के इक्वल नहीं होगा, जब हम चेंज करेंगे तो वो चेंज हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है ना। ये प्रॉपर्टीज है, आगे चल के आप symmetric और skew symmetric पढ़ेंगे तो उसमें आपको मैं इसमें एक्सप्लेन करके भी बता दूंगा आपको, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं प्रॉपर्टीज। प्रॉपर्टीज क्या होती है। नंबर वन प्रॉपर्टीज में आप बड़ी आसानी से लिख सकते हैं कि इफ ऑर्डर ऑफ ए जो है अगर आपका suppose that m into n है, then order of A dash जो है ना वो एन इंटू एम हो जाएगा। इसको मैंने अभी बताया भी था आपको एक्सप्लेन करके, बड़ी आसानी से समझ सकते हैं। जब मैंने एग्जांपल दिया था उसमें उसको चेक भी किया था कि ऑर्डर जो है वो चेंज हो गया था आपका, ठीक है ना। इसको आप वेरीफाई भी कर सकते हैं वहाँ से। नंबर टू, दूसरा ए डैश का डिटर्मिनेंट जो है वो ए के डिटर्मिनेंट के इक्वल होता है। प्रॉपर्टी नंबर सेकंड, यानी कि जो Transpose ऑफ matrix का डिटर्मिनेंट होगा वो उस matrix के डिटर्मिनेंट्स के इक्वल हो जाएगा। जहां पर डिटर्मिनेंट्स की बात आती है, मैंने बताया हमेशा ध्यान रखिएगा स्क्वायर matrix से उसका मतलब होता है। इसको मैं एग्जांपल के थ्रू भी आपको बता सकता हूँ। सपोज that कि हमने कोई भी matrix ये कंसीडर किया टू थ्री फोर फाइव, ठीक है ना, तो ए डैश हमारा जो है वो फर्स्ट रो जो है वो फर्स्ट कॉलम हो जाएगा और सेकंड रो सेकंड कॉलम हो जाएगा। ओके, अगर हम डिटर्मिनेंट ए की बात करते हैं तो डिटर्मिनेंट ए आपका टू थ्री फोर फाइव, और इसको अगर कैलकुलेट करते हैं टू फाइव या टेन माइनस फोर थ्री या ट्वेल्व यानी माइनस टू आएगा। अब ए डैश का डिटर्मिनेंट आप यहाँ पर देखिए two four three five, A dash का मीन्स ये लिखा हुआ है आपका, ठीक है ना, और इसको कैलकुलेट करते हैं, देखिए ये भी आपका वही आ रहा है। मैंने यहाँ पर वही आपको एक्सप्लेन किया है। इसको एज ए प्रॉपर्टी आप याद रख सकते हैं। ऐसा नहीं है सिर्फ ये टू ऑर्डर के matrix के लिए वेरीफाई होगा। अगर आप कोई थ्री ऑर्डर का matrix लिखते हैं स्क्वायर matrix और उसका डिटर्मिनेंट फाइंड आउट करते हैं, ये प्रॉपर्टीज आपकी वेरीफाई होगी। प्रॉपर्टीज का मीन्स ही है आपका कि किसी भी तरह के क्वेश्चन में इसको आप अगर अप्लाई करते हो तो वो वेरीफाई होगा आपका, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि टू ऑर्डर के matrix के लिए वेरीफाई हो गया, इसमें तो मैंने सिर्फ आपको शो ऑफ करके दिखा दिया है कि इस प्रॉपर्टीज का एक्चुअली मीनिंग क्या है। अगर आप कोई भी थ्री ऑर्डर का स्क्वायर matrix लेते हैं उसमें भी आपकी प्रॉपर्टी वेरीफाई होगी। ओके, प्रॉपर्टी नंबर अगर हम थर्ड की बात करते हैं यहाँ पर, इसको आप नोट भी कर सकते हैं इसी के साथ नीचे। प्रॉपर्टी नंबर थर्ड, अगर कोई भी दो matrix ए और बी दिए गए हैं उनका अगर हम सम करते हैं और उसके बाद अगर हम Transpose निकालते हैं, और इसको हम A dash plus B dash इस तरह से भी लिख सकते हैं। इसका मीनिंग क्या हुआ मैं फिर से आपको बता देता हूँ। सपोज that हमने कोई भी दो matrix लिए ए और बी, ठीक है ना, उनका सम किया और फिर उसका Transpose निकाला, या Transpose निकालने के बाद अगर हम सम करते हैं तो ये दोनों matrix जो होंगे वे आपस में इक्वल होंगे। यानी ए matrix आपको दिया गया उसका Transpose हमने फाइंड आउट किया, फिर we second matrix दिया हुआ उसको Transpose फाइंड आउट किया और दोनों का सम किया। वो जो है वो matrix का सम करने के बाद Transpose निकालेंगे जब हम, वो उसको इक्वल होगा। और इसको अगर आप मेमोराइज करना चाहते हैं, क्योंकि ये प्रॉपर्टी कई जगह यूज होती है, मैं आपको बता दूं, यहाँ पर प्लस भी हो सकता है माइनस भी हो सकता है, क्योंकि एडिशन सब्ट्रैक्शन मैंने आपको matrix एडिशन में ही बताया था कि एडिशन का, matrix का जो एडिशन और सब्ट्रैक्शन होता है बोथ have same meaning, ठीक है ना। तो अगर माइनस होता है तब भी ये प्रॉपर्टी आपकी अप्लाई होगी। दूसरी चीज़ कि आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं कि इस डैश का मल्टीप्लाई अगर ब्रैकेट के अंदर करते हैं तो no changes, A dash B dash, इस तरह से लिख सकते हैं आप इसको। नेक्स्ट आपका प्रॉपर्टी नंबर फोर आ जाता है, अगर किसी भी matrix का Transpose निकाला और फिर से उसका Transpose निकाला तो वो आपका matrix ए के इक्वल हो जाएगा, ठीक है ना। यानी कि आप इसको याद करने के लिए, मेमोराइज करने के लिए आप समझिए कि डैश से डैश ये कैंसिल हो जाएगा आपका, फिर से ये मिल जाएगा। मेमोराइज करने के लिए आपको इसको ऐसे याद रख सकते हैं, ठीक है ना। इसको मैं एग्जांपल के थ्रू भी आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। सपोज हमारा कोई matrix ए दिया हुआ है तो ऑब्वियसली ए डैश होगा वो हमारा टू थ्री यानी फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम और फोर फाइव ये हो जाएगा। फिर से अगर आप इसका Transpose निकालते हैं, देखिए आप जरा, यानी फर्स्ट रो जो है आपका टू फोर ये फर्स्ट कॉलम बन जाएगा, सेकंड रो सेकंड कॉलम बन जाएगा और देखिए इक्वल टू ए आपका।
और ऐसा नहीं है, ये तो आपका स्क्वायर मैट्रिक्स लिखा हुआ है, कई बच्चों के दिमाग में कंफ्यूजन जा सकता है सर ये स्क्वायर मैट्रिक्स के लिए टू, स्क्वायर मैट्रिक्स के लिए नहीं, अभी स्क्वायर मैट्रिक्स की कोई बात नहीं हो रही है यहाँ पर, ठीक है ना, किसी भी मैट्रिक्स के लिए आपका, ठीक है ना। अगर आप स्क्वायर नहीं लेते हैं, मैं इसको चेंज करके बता देता हूँ, सिक्स सेवन ऐसे लिख लिया आप, देखिए जरा, ठीक है ना। तो अगर आप ए डैश फाइंड आउट करते हैं, ये तो आपका स्क्वायर मैट्रिक्स नहीं है, फर्स्ट रो आपका फर्स्ट कॉलम यहाँ पर बन जाएगा और सेकंड रो यहाँ पर सेकंड कॉलम बन जाएगा। देखिए आप जरा यहाँ पर, ठीक है ना। और फिर से अगर आप फिर से Transpose निकालेंगे तो जो फर्स्ट रो है ये first column, second row second column और थर्ड रो आपका थर्ड कॉलम हो जाएगा। फिर से देखिए आपका एक इक्वल हो गया, ठीक है ना। तो ए डैश का डैश, और इसको मेमोराइज करने के लिए डैश का फिर से हम मल्टीप्लाई करेंगे तो डैश से डैश कैंसिल हो जाता है, ऐसे आप इसको याद रख सकते हैं, यानी इक्वल टू ये आपका ये आ जाएगा। I hope कि ये आपको सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो समझ में आती जा रही होंगी, ठीक है ना। नेक्स्ट आपका आता है यहाँ पर फोर के बाद फाइव। अगर हम ये के ए, के यहाँ पर कोई स्केलर है, इसका डैश इक्वल टू के और ए डैश, ये क्या लिखा हुआ है, सपोज कोई आपका मैट्रिक्स ए दिया हुआ और उसमें आपने क्या किया, के का मल्टीप्लाई किया, के यहाँ पर कोई भी स्केलर है आपका, और फिर उसके बाद Transpose निकाला उसका, वो Transpose जो है वो के ए डैश के इक्वल होगा, क्योंकि आप जब डैश का मल्टीप्लाई करेंगे तो के स्केलर है, कोई मैट्रिक्स तो है नहीं, क्योंकि Transpose या डैश का जो सिंबल है Transpose निकालने का वो मैट्रिक्स के लिए यूज होता है, किसी स्केलर के लिए नहीं। अगर आप टू डैश लिख दें तो ये तो मीनिंगलेस है। हाँ, कोई अगर मैट्रिक्स लिखा हुआ है आपका सपोज, उसके ऊपर तो आप डैश अप्लाई कर सकते हैं। तो ध्यान रखिएगा ये डैश ऐसे मेमोराइज करने के लिए कि डैश का अगर हम अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो के तो बाहर आ जाएगा, because of scalar quantity सिर्फ डैश ए के ऊपर अप्लाई होगा। इस properties को आप वेरीफाई भी कर सकते हैं। सपोज that हमने क्या किया, यहाँ पर एक matrix A equal to two three four five consider कर लिया, ठीक है ना। इसमें हमने टू का मल्टीप्लाई किया, टू ए, तो टू का मल्टीप्लाई करने के बाद टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट और टू फाइव जा टेन, ये बन गया आपका। अब अगर आप इसका Transpose निकालते हैं डैश, ठीक है ना, तो फोर सिक्स यानी फर्स्ट रो आपका फर्स्ट कॉलम हो जाएगा और सेकंड रो जो है वो सेकंड कॉलम हो जाएगा आपका, यानी आपका टू ए डैश आ गया। दूसरा आप क्या है कि ए डैश निकालिए आप इसका, ए डैश आपका जो है वो टू थ्री फोर फाइव हो जाएगा यहाँ पर, और टू का अगर आप इसमें मल्टीप्लाई कर देते हैं, देखिए टू टू जा फोर, टू फोर जा एट, टू थ्री जा सिक्स, टू फाइव जा टेन, और ये आपका जो है वो टू ए डैश के इक्वल है, यहाँ से देख सकते हैं, यानी ये जो वैल्यू है वो इसके इक्वल होगी। मैं यही बोल रहा था, डैश का अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो टू बाहर आ जाएगा, सिर्फ ए डैश पर अप्लाई होगा। इसको यहाँ से आप वेरीफाई करके समझ सकते हैं। तो ये I think ये क्लियर हो गया होगा आपका ये पॉइंट कि हमने क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, ठीक है ना। ये प्रॉपर्टी सारी आपको ना मेमोराइज होनी चाहिए, याद होनी चाहिए, इसको भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। क्वेश्चन सॉल्व करते समय ये डायरेक्टली हम यूज करते हैं, इसको भी ध्यान रखना है। तो ये नेक्स्ट प्रॉपर्टी, इसके बाद हमारी जो प्रॉपर्टी आती है फाइव के बाद सिक्स, ठीक है ना। ये इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है आपकी, इंपॉर्टेंट तो सारी है प्रॉपर्टी, यानी दो मैट्रिक्स का मल्टीप्लाई किया हमने, यहाँ पर ए और बी आपके मैट्रिक्स है। देखिए ध्यान रखिएगा, यहाँ पर जो मल्टीप्लिकेशन था वहाँ पर के स्केलर था, सिर्फ ए मैट्रिक्स था। यहाँ पर ए और बी आपके दोनों मैट्रिक्स है। अगर मैट्रिक्स है और उसका Transpose निकाल रहे हैं मल्टीप्लाई करने के बाद, तो आप ध्यान रखिएगा इसमें रिवर्सिबल लॉ लग जाता है, ठीक है ना। रिवर्सिबल कैसे, डैश का अगर मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये रिवर्स हो जाएगा आपका, बी डैश और ए डैश रिवर्स हो जाता है आपका ये। इसको आप इस तरह से याद रख सकते हैं, ठीक है ना। इसी तरह से नंबर नेक्स्ट आपका आता है कि अगर मोर देन वन है आपके, जैसे ये तो टू मैट्रिक्स हो गया, अगर एक से ज़्यादा मैट्रिक्स भी होते हैं, suppose that A one A two A three A K minus one और ए के, ठीक है ना। इसका अगर हम Transpose निकालते हैं, same property A K dash, ये रिवर्स हो जाएगा आपका, into A K minus one dash और dash dash A three dash A two dash और ए वन डैश। तो इसको आप इस तरह से लिख सकते हैं आप, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि सिर्फ ये दो मैट्रिक्स का मल्टीप्लाई कर रहे हैं तभी ये रिवर्सिबल लॉ होता है, ठीक है ना। यहाँ पर आप इसको रिवर्सिबल लॉ लिख सकते हैं तो आपको याद रहेगा। और अगर मोर देन वन मैट्रिक्स है तब भी आपका रिवर्सिबल ये लॉ जो है वो अप्लाई हो जाता है, इसको भी आपको जो है वो ध्यान रखना है, ठीक है ना। ये तो बात हुई यहाँ पर इसकी। उसका नेक्स्ट नंबर और आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये भी आपका, कि ए के का Transpose, यानी कि ए टू द पावर के, यहाँ पर के क्या है one two three four five six, यानी कोई भी नेचुरल नंबर है, ठीक है ना, और इक्वल टू ए डैश के, यानी कि हम डैश का अंदर मल्टीप्लाई करके के को बाहर भी रख सकते हैं। इसका मीनिंग ये हुआ कि हम A square A cube find out कर रहे हैं और उसके बाद उसका Transpose कर रहे हैं, या Transpose करने के बाद हम A square A cube find out करेंगे। बोथ हैव सेम मीनिंग, यानी दोनों का मतलब जो होता है वो सेम होता है। इसको भी आप ध्यान रख सकते हैं, ठीक है ना। चलिए ये तो हमारी सारी प्रॉपर्टीज हो गई Transpose ऑफ ए मैट्रिक्स के। एक क्वेश्चन भी हम लोग यहाँ पर कर लेते हैं। चलिए क्वेश्चन हमारा क्या है, if A into A dash minus three, चलिए ए ले लेते हैं, minus four equal to zero, find determinant A, ये हमें फाइंड आउट करना है। यानी ए इंटू ए डैश का determinant minus three determinant A minus four equal to zero, इसको हमें गिवन है ये हमारा, और हमें डिटर्मिनेंट ए की वैल्यू जो है वो उसमें फाइंड आउट करनी है। तो देखिए किस तरह से यहाँ पर इसकी बात कर रहा हूँ, इसको आप A into determinant A dash लिख सकते हैं, minus three determinant A minus four equal to zero. आप कहेंगे सर क्यों, बाई यूजिंग, हमारे पास एक प्रॉपर्टी है डिटर्मिनेंट की, आई होप कि मैंने आपको बताया होगा, ये डिटर्मिनेंट ए बी अगर लिखा हुआ तो we can write determinant A into determinant B, इसको आप ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर ये भी आपका ए matrix है, ये भी matrix है, और इन दोनों का मल्टीप्लाई का जो डिटर्मिनेंट है वो determinant A into A dash आ सकता है आपका। और बाय द प्रॉपर्टी आप जानते हैं ए डैश का डैश और डिटर्मिनेंट ए, ये बोथ आर इक्वल. मैंने आपको बताया था, अभी अभी प्रॉपर्टी लिखाई है कि डिटर्मिनेंट ए और डिटर्मिनेंट ए डैश ये दोनों इक्वल होते हैं। तो ये आपका क्या बन जाएगा, डिटर्मिनेंट ए का square minus three determinant A minus four equal to zero. और यहाँ पर इसको ना आप देखिए डिटर्मिनेंट ए क्या है, कोई भी आपका स्केलर क्वांटिटी, कोई भी नंबर है, किसी वैल्यू को ये रिप्रेजेंट करता है, ठीक है ना। तो आप इसमें फैक्टराइजेशन रूल लगा सकते हैं। अगर suppose that determinant A equal to मैंने एक्स कंसीडर कर लिया ये, तो ये x square minus three x minus four हो जाएगा आपका, ठीक है ना। इसको जो है वो आपको याद रखना है। तो इसमें फैक्टराइजेशन रूल आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है ना। फैक्टराइजेशन रूल कैसे आ जाएगा, मल्टीप्लाई करके आपको कितना चाहिए फोर और माइनस करके थ्री चाहिए, तो फोर डिटर्मिनेंट ए और प्लस डिटर्मिनेंट ए, इसका फैक्टराइजेशन आप कर सकते हैं। डिटर्मिनेंट ए आप कॉमन लीजिए यहाँ से, तो डिटर्मिनेंट ए माइनस फोर, जैसे आप फैक्टराइजेशन करते हैं क्वाड्रेटिक आपका जो पॉलिनोमियल होता है सेम प्रोसेस भी रिपीटेड, ठीक है ना। डिटर्मिनेंट ए और minus four equal to zero, that means determinant A minus four और ये आपका determinant A plus one equal to zero. Simplify अगर हम करते हैं इसको तो determinant A equal to four और determinant A equal to minus one, ये दोनों ही जो वैल्यू है वो पॉसिबल है, क्योंकि डिटर्मिनेंट की वैल्यू वो नहीं, ये ध्यान रखिएगा ये मॉड नहीं है कि मॉड समझकर आप इसको कैंसिल कर दें कि डिटर्मिनेंट ए माइनस वन के इक्वल नहीं हो सकता। डिटर्मिनेंट ए क्या है, आपकी वैल्यू है और वैल्यू आपकी निगेटिव भी हो सकती है, तो ये बोथ वैल्यूज आर पॉसिबल. तो मैंने ये क्वेश्चन यहाँ पर आपको करा दिया है। इसके बाद हम बात करने जा रहे हैं <laughs> symmetric और skew symmetric matrix की। ओके, symmetric और skew symmetric matrix आपका क्या होता है, देखिए symmetric matrix, सबसे पहले हम बात करते हैं symmetric matrix की, ठीक है ना। तो देखिए मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ A square matrix A is, यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंटली मैंने लिखा हुआ है स्क्वायर matrix, ठीक है। तो that means symmetric और skew symmetric होने के लिए matrix को स्क्वायर होना जरूरी है, इसका आप ध्यान रखिए। अगर matrix स्क्वायर नहीं है then we can't say that it is symmetric और skew symmetric. अभी मैंने skew symmetric हालांकि नहीं बताया, बट मैं आपको पहले से ही एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ। यानी किसी भी matrix को symmetric और skew symmetric होने के लिए स्क्वायर होना जरूरी है, इसको आपको ध्यान रखना। अगर matrix स्क्वायर नहीं है तो फिर आप भूल जाइए कि वो symmetric या skew symmetric हो सकता है, हमें चेक करने की जरूरत ही नहीं है, पहली चीज़। अब बात आती है कब, यानी कि अगर किसी भी matrix का, यानी A dash equal to A, importantly ध्यान रखिएगा, ठीक है ना, अगर किसी भी matrix का Transpose उसी matrix के अगर इक्वल होता है then we can say that it is a symmetric matrix. और थोड़ा सा इसको अगर हम करते हैं तो यानी आप ऐसे बोल सकते हैं इसको, that implies A I J equal to A J I, आप कहेंगे for all I comma J, सभी के लिए। आप कहेंगे सर ये आपने क्या लिख लिया, ये तो समझ में आया हमें, बट ये आपने क्या लिखा हुआ इसका मीनिंग समझ में नहीं आया। एक्चुअली ए आई जे और ए जे आई ना कॉन्जुगेट एलिमेंट्स होते हैं। क्या होते हैं? कॉन्जुगेट एलिमेंट्स। यहाँ पर सिर्फ ये लिखा हुआ कॉन्जुगेट एलिमेंट्स कौन से होते हैं, जैसे suppose that A one two का कॉन्जुगेट एलिमेंट क्या है, ए टू वन हो जाएगा। अब ए टू वन का वन टू का टू वन, ये टर्मोलॉजी है भाई, यूज की जाती है, यानी that means A one two के प्लेस पर जो एलिमेंट लिखा होगा वही एलिमेंट ए टू वन के प्लेस पर लिखा होगा, इसको आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। अभी इसके मैं एग्जांपल्स आपको दे रहा हूं तो और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा कि ये symmetric और skew symmetric क्या होता है, इसको भी ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। सपोज that मैंने क्या किया यहाँ पर, अच्छा दूसरी चीज़ मैं यहाँ पर आपको बता दूँ, डायगोनल एलिमेंट्स के लिए आप ध्यान रखिएगा, ये पहले भी आपसे डिस्कस हो चुका है डायगोनल, क्योंकि स्क्वायर matrix आता है तो डायगोनल की भी बात आ जाती है। फॉर डायगोनल एलिमेंट्स आई और जे आपस में क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। That means अगर टू ऑर्डर का आपका, जैसे मैं अगर इन जनरल अगर बात करूं आपसे तो A one one, A two two, A three three, A four four, ये जो एलिमेंट्स होते हैं डायगोनल एलिमेंट्स होते हैं, यानी वहाँ पर आई और जे क्या होता है आपका इक्वल होता है। सबसे पहले मैं यहाँ पर एग्जांपल देने वाला हूँ आपको टू ऑर्डर के matrix का। टू ऑर्डर के matrix में देखिए वन टू थ्री फोर, ये फोर एलिमेंट्स लिखे जाएंगे। कैसे लिख रहा हूँ इसको बड़ा ध्यान से समझिएगा। डायगोनल एलिमेंट्स में आप कुछ भी लिख सकते हैं, मैंने यहाँ पर टू लिखा और यहाँ पर माइनस फाइव लिखा, यही डायगोनल एलिमेंट्स होते हैं ना, आप समझ सकते हैं डायगोनल एलिमेंट्स मैंने लिख दिए यहाँ पर। ये वन वन है और ये टू टू है आपका, इसको इरेज कर दे रहा हूँ, टू और फाइव, ठीक है, थोड़ा सा बड़ा करके लिख रहा हूँ। बट यहाँ पर ये जो प्लेस है और ये प्लेस बड़ी आसानी से समझ सकते हैं, ये जो प्लेस है आपका ये वन टू है और ये प्लेस टू वन है, यानी क्या है ये फर्स्ट रो का सेकंड एलिमेंट, तो ये वन टू लिखा, फर्स्ट रो सेकंड एलिमेंट, और ये आपका जो है वो सेकंड रो का फर्स्ट एलिमेंट टू वन। मैंने बताया बाय this ये दोनों वैल्यू जो है वो इक्वल होनी चाहिए। तो अगर हम यहाँ पर सपोज that nine लिख रहे हैं या माइनस नाइन लिख रहे हैं तो यहाँ पर भी आपको माइनस नाइन ही लिखना पड़ेगा। अब ये क्या हो गया, symmetric matrix हो गया, इसको हमने ए लेट किया सपोज, अब ये symmetric matrix हो गया। इसको चेक भी कर दीजिए बाय द प्रॉपर्टी, जो आपका डेफिनेशन है, सॉरी बाय द डेफिनेशन. कैसे, यहाँ पर इसका Transpose निकालिए आप, अगर ए डैश ए के इक्वल हो जाएगा तो ये symmetric matrix हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम में लिख दिया टू माइनस नाइन, और सेकंड रो आपका सेकंड कॉलम यहाँ पर आ गया। चेक करिए आपका ए के इक्वल है, यानी now this is a symmetric matrix. अब ये क्या हो जाएगा हमारा symmetric matrix हो जाएगा। फिर देखिए मैंने लिखने का तरीका क्या बताया आपको, डायगोनल्स में आप कुछ भी लिख सकते हैं, no problem. For symmetric matrix diagonal में कोई भी एलिमेंट लिखिए, टू ऑर्डर के matrix की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है ना, और स्क्वायर matrix ही लिखना है, ध्यान रखिएगा। अगर मैं आपसे कहता हूँ कि बताइए चलिए one two three four five six ये symmetric होगा या नहीं होगा, तो फर्स्ट टाइम में आप इसको रिजेक्ट कर देंगे, क्योंकि आपका स्क्वायर matrix नहीं है तो symmetric या skew symmetric की बात ही नहीं उठती है यहाँ पर।
इसको आपको ध्यान रखना है। क्लियर? तो यहाँ पर कैसे लिखा हमने, कुछ भी लिखिए डायगोनल में, और बट ये ए वन टू और टू वन जो है वो इक्वल होने चाहिए आपके। आप अपने से खुद भी लिख सकते हैं, दो तीन मैट्रिक्स घर पर बैठे हुए हैं, वीडियो को पॉज करिए और दो तीन मैट्रिक्स आप टू ऑर्डर के लिख डालिए, आपको समझ में आ जाएगा। ओके, अब हम बात कर रहे हैं थ्री ऑर्डर के, इसको सेकेंड एग्जाम्पल थ्री ऑर्डर का। थ्री ऑर्डर के मैट्रिक्स में आप ध्यान रखिएगा, डायगोनल्स में हमने क्या किया, वन, जो भी आपको नंबर लिखना है वो लिख लीजिए। अब यहाँ पर वन टू, ये कुछ यहाँ पर स्पेस बचे हुए, डायगोनल्स में आप जो चाहें वो लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर इसको मैट्रिक्स को हम यहाँ पर बी कंसीडर कर लेते हैं। ओके, यहाँ पर उसके बाद जरा ध्यान दीजिएगा, ये इसका जैसे ये, ये जो प्लेस हमारा है, देखिए यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ, ये वन टू होता है, ये वन थ्री होता है, ये टू वन होता है और ये आपका ए टू थ्री होता है। यहाँ पर ये थ्री वन और ये थ्री टू, ये प्लेसेस हैं आपके। वन टू का कॉन्जुगेट एलिमेंट ही होगा, जो भी एलिमेंट आप यहाँ पे लिख रहे हैं, सपोज that मैंने लिखा है यहाँ पर जीरो, तो यहाँ पर भी आपको जीरो लिखना पड़ेगा। वन थ्री और थ्री वन ये कॉन्जुगेट एलिमेंट्स हो जाएंगे, ये इक्वल होने चाहिए। सपोज that मैंने यहाँ पर माइनस फाइव लिखा सपोज, तो यहाँ पर भी आपको माइनस फाइव लिखना पड़ेगा, ठीक है ना। टू थ्री की अगर हम बात कर रहे हैं तो ये दोनों कॉन्जुगेट एलिमेंट हैं, टू थ्री और थ्री टू ये इक्वल होंगे आपके। सपोज that मैंने सपोज थ्री लिख दिया, चलिए, या कुछ और चेंज कर लीजिए, आप फ्रैक्शन में लिख लीजिए फाइव पॉइंट टू, तो ये भी आपका फाइव पॉइंट टू आ जाएगा, ठीक है ना। ये हमने एक क्या किया है यहाँ पे symmetric matrix बनाया। अब इसको चेक करना है आपको, आपको लगता है कि नहीं सर symmetric है या नहीं है, हमें चेक भी करना है इसको। मैंने लिखने का एक पैटर्न बता दिया बाय the definition की कैसे इसको लिखा जाता है। आप चाहें तो बी डैश निकालिए, कोई कंफ्यूजन नहीं, कोई भी मैट्रिक्स दिया हुआ है और उसके बारे में अगर पूछा है, कोई भी स्क्वायर मैट्रिक्स दिया हुआ है, ठीक है ना, और उसके बारे में आपसे पूछा ये symmetric है या नहीं है, तो आप Transpose उसका फाइंड आउट करिए। Transpose अगर जो है उसी मैट्रिक्स के अगर इक्वल आ जाता है then it is a symmetric matrix, ठीक है ना, उसमें कहीं नहीं, इसको उसको चेक भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर फर्स्ट रो जो है वो आपकी फर्स्ट कॉलम हो जाएगी, second row zero two five by two ये सेकेंड कॉलम हो जाएगा आपका, और थर्ड रो जो है minus five five by two three. आप चेक करिए, देखिए ये आपका सेम एज आपका बन गया। देखिए one zero minus five, zero two five by two, minus five five by two, check कर सकते हैं। तो ये क्या हो जाएगा आपका, बी के इक्वल हो जाएगा। एक्चुअली आपके सिलेबस में जो है ना इन जनरल आपका जो है वो टू और थ्री ऑर्डर के मैट्रिक्स ही ज़्यादा आते हैं, इसलिए हम फोर मैट्रिक्स का यहाँ पर लिख नहीं रहे। अगर आप चाहें तो खुद से लिख कर देख सकते हैं, सेम प्रोसेस भी रिपीटेड, कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं होगा आपको इसमें, ठीक है ना। और अगर वन ऑर्डर के मैट्रिक्स की अगर हम बात कर रहे हैं तो वन ऑर्डर के मैट्रिक्स में तो आपका जो है वो सपोज that सी मैंने मैट्रिक्स लिया, यहाँ पे लिख दिया माइनस फाइव, ठीक है ना, और सी डैश अगर आप निकालेंगे तो ये माइनस फाइव ही होगा आपका, तो सी के इक्वल हो जाएगा। तो वन ऑर्डर का मैट्रिक्स ना हमेशा symmetric matrix होता है, उसके बारे में कहना ही नहीं है कुछ भी, बाई this आप समझ सकते हैं यहाँ पर। क्लियर। तो ये तो बात हुई यहाँ पर किसकी, symmetric matrix की। इसके बाद मैं बात कर रहा हूँ आपसे skew symmetric matrix, number third आएगा आपका, Transpose हो गया, फिर ये अपना नंबरिंग अपने आप से कर लीजिएगा। Skew symmetric matrix, skew symmetric matrix क्या होता है, सब कुछ वही है, स्क्वायर मैट्रिक्स यानी skew symmetric matrix होने के लिए भी मैट्रिक्स का स्क्वायर होना बहुत जरूरी है, इसका आप ध्यान रखिएगा, ठीक है ना, सेम प्रॉपर्टी। बस यहाँ पर ए डैश जो है वो माइनस ए के इक्वल हो जाता है, किसके इक्वल हो जाता है, माइनस ए के इक्वल, यानी ए आई जे जो आपका है वो माइनस जे आई हो जाता है आपका।
इसको ध्यान रखिए for all I comma J, यानी सभी के लिए। अच्छा, इसको ना थोड़ा सा मैं और डिफाइन कर देता हूँ। यहाँ पर symmetric matrix में डायगोनल एलिमेंट्स को हम कुछ भी लिख सकते थे, ठीक है ना, कुछ भी। बट यहाँ पर symmetric matrix के लिए डायगोनल एलिमेंट्स है ना, वो सारे के सारे जीरो होते हैं, इसको आप ध्यान रखिए। अब ऐसा क्यों होता है उसको भी मैं यहाँ पर एक्सप्लेन कर देता हूँ बाय द डेफिनेशन. आप देखिए for diagonal elements skew symmetric matrix में मैं एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ, in skew symmetric matrix all the diagonal elements are zero, यानी सारे के सारे जो डायगोनल एलिमेंट्स होते हैं वो क्या होते हैं, जीरो होते हैं। ऐसा क्यों होता है इसको हम अभी यहाँ पर डिफाइन करने वाले हैं कि इसका लॉजिक क्या है या रीजन क्या है। तो for diagonal elements we know that I equal to J, यानी आई और जे इक्वल होता है। और यहाँ पर जो आपकी जो डेफिनेशन है skew symmetric matrix की ये लिखी हुई है यहाँ पर, ये यानी A I J equal to minus A J I होना चाहिए आपका। If this yes, अगर ऐसा है then square matrix is said to be skew symmetric matrix. Okay, तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, पुट कर रहे हैं। आप देखिए जे के प्लेस पर आई है, आई के प्लेस पर J, no matter A I I. Okay, इधर आप इसको ट्रांसफर करिए, A I I plus A I I equal to zero, यानी two A I I equal to zero. तो यहाँ पर ए आई आई की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। और A I I for all I, यानी सभी आई के लिए, यानी आई सभी के लिए मतलब अगर I one लेते हैं तो ए वन वन भी जीरो होगा, आई टू लेंगे तो ए टू टू भी जीरो होगा। तो A one one, A two two, A three three आप लोग जानते हैं ये क्या होते हैं, सारे के सारे डायगोनल एलिमेंट्स होते हैं। सो that's why जब भी हम skew symmetric matrix लिखेंगे, हमें खुद से लिखना हो या क्वेश्चन में आपका skew symmetric matrix दिया हो, तो उसमें आप ऑब्जर्व करेंगे कि सारे के सारे जो डायगोनल एलिमेंट्स हैं वो क्या है, यहाँ पर जीरो है। ओके, अब मैं कुछ यहाँ पर एग्जाम्पल्स देने वाला हूँ, अगर आप इसको नोट करना चाहते हैं, ठीक है ना, तो इसको वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं। नोट जरूर करिए, अपने नोट्स जरूर बनाते रहिए। ओके, अब यहाँ पर मैं कुछ एग्जाम्पल्स लिखने वाला हूँ, ठीक है ना, वो एग्जाम्पल देखिए। सबसे पहले हम बात करते हैं एग्जाम्पल्स में टू ऑर्डर के मैट्रिक्स की। तो आप देखेंगे यहाँ पर सबसे पहले मैं डायगोनल एलिमेंट्स को जीरो बना लेता हूँ, ठीक है ना, जीरो जीरो, ये डायगोनल एलिमेंट्स है। अब हमारे पास ये प्लेस और ये प्लेस बचा हुआ है, ये डायगोनल एलिमेंट्स आपने जीरो जीरो कर दिए हैं। और जो आपके कॉन्जुगेट एलिमेंट्स होते हैं, जैसा कि यहाँ से लिखा हुआ है, ये अपोजिट साइन में होते हैं, A I J equal to minus J I. यानी सपोज that अगर हमने यहाँ पर फाइव लिखा हुआ है तो आपको यहाँ पर माइनस फाइव लिखना पड़ेगा, जबकि symmetric matrix में ये बोथ एलिमेंट जो डेफिनेशन के अकॉर्डिंग यहाँ पर ये था, ये सेम था, बट skew symmetric की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर माइनस अप्लाई है, तो यहाँ पर आपको अपोजिट साइन में लिखना पड़ेगा उसको, ठीक है ना। अब ये आपका skew symmetric matrix हो गया। इसको चेक करके भी देखते हैं, skew symmetric matrix में क्या होता है, ए डैश माइनस ए के इक्वल होना चाहिए। तो देखिए आप जरा यहाँ पर ए डैश अगर हम निकालेंगे तो जीरो फाइव और माइनस फाइव ज़ीरो। अभी आप देखिए ए के इक्वल नहीं, ए में जीरो फाइव लिखा हुआ है, यहाँ पे जीरो माइनस फाइव, बट अगर आप माइनस कॉमन लेते हैं, ठीक है ना, यहाँ पर माइनस कॉमन ले लिया, मैट्रिक्स में अगर आप माइनस कॉमन लेते हैं या माइनस का मल्टीप्लाई करते हैं, whatever you can say, जो भी आप कह सकते हैं, ठीक है ना, मैं कॉमन बोल रहा हूँ, ये ज़्यादा सुटेबल रहता है। तो अगर हमने कॉमन लिया बाहर, तो कॉमन लेने पर हर एक एलिमेंट से आपको माइनस में कॉमन लेना पड़ेगा, या फिर आप अदर वर्ड्स में भी कह सकते हैं कि अगर हमने बाहर माइनस लगाया तो अंदर हर एक एलिमेंट में आपको अंदर मल्टीप्लाई करना पड़ेगा माइनस का, ठीक है ना, या कॉमन जो भी आप, जो भी आपके लिए सुटेबल रहे वो आप बोल सकते हैं, उसको समझ सकते हैं। तो जीरो तो जीरो ही रहने वाला, माइनस यहाँ से कॉमन ले लिया तो ये प्लस का फाइव हो जाएगा, फिर ये आपका माइनस का फाइव हो जाएगा और ये जीरो, ठीक है ना, और फिर से माइनस का मल्टीप्लाई करेंगे तो यही यानी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इस तरह से हम अप्लाई कर सकते हैं। ये आपको जो मैट्रिक्स जब आपको एक्सप्लेन किया गया होगा वहाँ पर ये सारी की सारी चीज़ें समझाई गई होगी, ठीक है ना। माइनस वन बोलिए, माइनस, माइनस वन भी बोल सकते हैं उसको या माइनस भी बोल सकते हैं, एक ही बात है, ठीक है ना। अब आप देखिए यहाँ पर this is equal to minus तो है ही, और ये आपका मैट्रिक्स ए बन गया यहाँ पर देखिए, यानी A dash equal to minus A. अगर आपको ऑब्जर्व करना है वन टाइम में, अगर ऑब्जर्व करना है, मैं आपको बता देता हूँ कि ठीक है ना, कि कैसे इसको symmetric matrix को वन टाइम में, सबसे पहले सारे डायगोनल एलिमेंट जीरो होने चाहिए और जो आपके कॉन्जुगेट एलिमेंट्स हैं आपके वो अपोजिट साइन में होने चाहिए, इसको भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। इसी तरह से अगर मुझे थ्री ऑर्डर का एक skew symmetric matrix लिखना है, ठीक है ना, वी लिया आपने तो डायगोनल एलिमेंट सबसे पहले जीरो कर दीजिए यहाँ पर वन टू, और यहाँ पर मुझे जो है वो एलिमेंट्स लिखने हैं, ठीक है ना। मैंने आपको बताया ये दोनों प्लेस आपके जो हैं वो कॉन्जुगेट होते हैं, ये दोनों प्लेस कॉन्जुगेट होते हैं, ये दोनों प्लेस, यहाँ पे ध्यान रखिए ये दोनों प्लेस कॉन्जुगेट होंगे, ये आपस में कॉन्जुगेट होते हैं और ये आपस में कॉन्जुगेट होते हैं। आप चेक कर सकते हैं, लास्ट में मैंने जो symmetric का दिया हुआ था वहाँ से भी आप इसको चेक कर सकते हैं, क्योंकि ये चीज़ें ना सारी की सारी आपको टिप्स पर होनी चाहिए, ठीक है ना। ऐसा नहीं होना चाहिए हर बार हम चेक कर रहे हैं ये वन टू है ये टू वन है, क्योंकि फर्स्ट टाइम जब आप सीखते हैं तो उसको अच्छे से समझिए, अच्छे से सीखिए, लेकिन जैसे ही आपकी वो चीज़ें, अ, समझ में आ जाएं फिर आपको बड़ी आसानी से वो चीज़ें आनी चाहिए, ठीक है ना। उसके लिए हमें स्ट्रगल नहीं करना है कि यार कैसे होगा हमारा, ठीक है ना। तो यहाँ पर इसको ध्यान रखिएगा। फिर मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर हमने कोई एक एलिमेंट लिखा टू, तो जो इसका कॉन्जुगेट प्लेस है वहाँ पर आपको माइनस टू लिखना पड़ेगा। सपोज that यहाँ पर मैंने माइनस फाइव लिख दिया, ठीक है ना, ये माइनस फाइव लिखा मैंने यहाँ पर, तो कॉन्जुगेट प्लेस है, यहाँ पर प्लस फाइव लिखना है। सपोज that मैंने यहाँ पर ये दोनों प्लेसेस बचे हुए हमारे पास, ये हमने थ्री बाई वन लिख लिया या थ्री बाई टू लिख लिया, सॉरी वन तो लिखा ही नहीं जाएगा, थ्री बाई टू लिखा, तो यहाँ पर भी आपका कितना आएगा थ्री बाई टू, ठीक है ना, sorry minus three by two opposite sign में। क्लियर। अब हम यहाँ पर क्या बी डैश फाइंड आउट करेंगे, क्या फाइंड आउट करेंगे, बी डैश। बी डैश अगर हम फाइंड आउट कर रहे हैं तो देखिए फर्स्ट रो जो है zero two, sorry first row जो है हमारा वो फर्स्ट कॉलम बन जाएगा zero two minus five, second row second column, और थर्ड रो हमारा जो होगा फाइव Minus three y two zero, ये थर्ड। और आप देखिए सारे के सारे ना, जैसे जीरो तो ठीक है उसका तो कोई साइन ही नहीं होता है, two minus two minus five five minus two two, ये सारे के सारे एलिमेंट्स आप चेक करेंगे अपोजिट साइन में। तो इसको हम B dash equal to minus common लेंगे तो ये फिर से बी बन जाएगा आपका। माइनस कॉमन लेने पर इसके सारे साइन हम रिवर्स कर देंगे, चेंज कर देंगे और फिर से हमारा ये बी बन जाएगा। तो B dash equal to minus B जो है वो अभी इसको हमने बड़ी आसानी से समझ लिया है, ठीक है ना। इसको आपको जो है वो ध्यान रखना है। ये तो बात हुई यहाँ पर इसके matrix की, ठीक है ना। इसको यहाँ पर बड़ी आसानी से हम समझ सकते हैं, ठीक है। ये इसको symmetric हो गया वन ऑर्डर का। हाँ अच्छा, इसके साथ साथ मैं रिमेंबर कर रहा था एक चीज़, जैसे आपका जीरो matrix दिया हुआ है, जीरो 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 जीरो, कोई भी matrix स्क्वायर matrix है, तो इसको आप एज ए symmetric और skew symmetric दोनों तरह से लिख सकते हैं। अगर, अगर कहीं पर रिक्वायरमेंट है और इसको आपको symmetric matrix select करना है, ठीक है ना, you can consider symmetric matrix, उसको symmetric matrix मान सकते हैं। और कहीं पर अगर एज पर रिक्वायरमेंट इसको इसको symmetric आपको अगर कंसीडर करना है तो इसको आप इसको symmetric भी मान सकते हैं। इसको भी आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट नोट करके आप लोग लिख दीजिएगा कि स्क्वायर matrix ऑफ जीरो अगर स्क्वायर matrix है आपका, क्योंकि जीरो matrix अगर आप बोल रहे हैं तो फिर वो स्क्वायर नहीं भी हो सकता है, ठीक है ना। इसको मतलब जीरो ब्रैकेट में डाल दीजिएगा स्क्वायर matrix अगर है तो as per requirement we can consider it symmetric, either symmetric और skew symmetric, जो भी आपको है उसको आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए ये बात होगी। इसके बाद मैं बात करने वाला हूँ इसके properties की, ठीक है ना। हाँ चलिए, properties symmetric और skew symmetric की, ठीक है ना, इसको ध्यान रखिएगा। प्रॉपर्टी नंबर वन, ठीक है ना। अच्छा ठीक है, प्रॉपर्टी नंबर वन में नंबर वन, हाँ, A plus A dash is symmetric, यानी ए प्लस ए डैश, यानी अगर कोई यहाँ पर नंबर वन आपको डाल देता हूँ, क्योंकि इसको मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि symmetric मैंने अगर लिखा हुआ तो ए और ए डैश जो होंगे आपके वो स्क्वायर matrix होंगे। ऊपर आप चाहें तो लिख भी सकते हैं, ठीक है ना, बट ऑब्वियस है, ये अंडरस्टूड है कि जहाँ पर आप symmetric या skew symmetric की बात कर रहे हैं वहाँ पर आपका जो matrix होगा वो स्क्वायर होगा, इसलिए मैं यहाँ पर इसको नोट करके भी नहीं लिख रहा हूँ, इसको भी आपको ध्यान रखना है। पहली चीज़। अच्छा, अगर किसी भी matrix के बारे में symmetric है, इसको मैं प्रूव भी कर देता हूँ आपका, अगर किसी भी matrix के बारे में symmetric और इसको symmetric बताना हो तो उसका Transpose निकालिए, हमेशा ध्यान रखिएगा इसको Transpose निकालना। और Transpose कैसे निकालते हैं, यहाँ पर आपको matrix से कोई कंसीडर नहीं करना, कोई पर्टिकुलर matrix कंसीडर कर रहे हैं फिर उसको वेरीफाई कर रहे हैं, कुछ नहीं, हम properties के थ्रू इसको वेरीफाई कर सकते हैं। आप कहेंगे सर कैसे बताइए, suppose that A plus A dash को हमें symmetric प्रूव करना, तो आप इसका Transpose निकालिए।
इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। Transpose निकालने के लिए हमने डैश यहाँ पर अप्लाई किया। डैश का मल्टीप्लाई कर सकते हैं, मैंने प्रॉपर्टी आपको बताई थी, तो डैश का मल्टीप्लाई अगर हम ए के साथ करते हैं तो ए डैश और प्लस अंदर करेंगे ए डैश। मैंने कहा था मेमोराइज करके आप रखिएगा, इसको मैंने इस तरह से आपको बताया था। यहाँ पर ए प्लस ए बी का जो डैश है वो A dash plus B dash आप लिख सकते हैं, ठीक है ना, बाई this. अब ए डैश तो ए डैश आपका है ही, और प्लस ए डैश का डैश जो है वो फिर से एक इक्वल हो जाएगा, यानी अदर वर्ड्स में आप इसको ए प्लस ए डैश कहते हैं। यानी किसी भी matrix का Transpose अगर उसी matrix के इक्वल हो जाता है, ठीक है ना, मैंने आपको बताया था कि अगर A dash equal to A है तो ये क्या हो जाएगा आपका symmetric हो जाएगा। तो यहाँ पर ए प्लस ए डैश ये भी आपका एक matrix है, उसका Transpose जो है वो उसी matrix के इक्वल हो गया। तो आप समझ सकते हैं ये हमारा क्या हो जाएगा, symmetric matrix हो जाएगा। अच्छा, सेकंड आपका प्रॉपर्टी नंबर सेकंड इसी में मैं कर दे रहा हूँ कि ए माइनस ए डैश जो होगा वो skew symmetric होगा, हमेशा ध्यान रखिएगा। नंबरिंग आप करते जाइएगा जो भी नंबरिंग है आपकी, ठीक है ना। फिर से सेम प्रॉपर्टी हम अप्लाई करेंगे, हमने ए माइनस ए डैश का Transpose निकाला। किसी भी matrix के बारे में अगर आपको symmetric और skew symmetric बताना हो, मैंने फिर कहा है आपसे, ठीक है ना, तो हम प्रॉपर्टीज यूज कर सकते हैं। जैसे अगर आपको कोई एक matrix ए दिया होता कि suppose that A equal to कोई भी एक matrix लिखा हुआ है हमारा, ठीक है ना, कोई भी matrix, और हमें बताना है उसमें ये symmetric इसको symmetric है, तब तो फिर हम उसका ए डैश वगैरह सब कुछ फाइंड आउट कर सकते हैं। बट यहाँ पर तो ये properties हैं, तो यहाँ पर कोई पर्टिकुलर matrix तो गिवन नहीं है आपका। तो क्या कर सकते हैं कि जो हमारी Transpose की प्रॉपर्टी है, ठीक है ना, क्योंकि Transpose ऑफ matrix के बाद ही हम लोगों ने symmetric और skew symmetric पढ़ा हुआ है, तो symmetric और skew symmetric डिफाइन करने के लिए आप Transpose की matrix को, मतलब Transpose की जो properties हैं उसको जो है हम यूज कर सकते हैं यहाँ पर। इसको ध्यान रखिएगा आप, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। By the same same property A dash minus A dash का डैश, ये माइनस आ जाएगा। अब आप देखिए ए माइनस ए डैश लिखा हुआ है, यहाँ पर ए डैश माइनस ए आया, बट अगर हम माइनस कॉमन ले लें यहाँ पर तो ये क्या आ जाएगा, ए माइनस ए डैश आ जाएगा। ए माइनस ए डैश यहाँ पर आ गया, तो बड़ी आसानी से आप इसको समझ सकते हैं कि ये ए माइनस ए का जो डैश का ट्रा, जो Transpose है वो minus A minus A dash के इक्वल है। तो यानी ए माइनस ए डैश हमारा क्या हो जाएगा, skew symmetric हो जाएगा। A minus A dash is skew symmetric, ठीक है ना, इसको ध्यान रखिएगा। अच्छा, तीसरी चीज, <coughs> तीसरी प्रॉपर्टी जो हमारी है इसी में बता देता हूँ, चलिए नंबर नेक्स्ट डालिएगा आप। तीसरी प्रॉपर्टी हमारी क्या है कि A square matrix, suppose A can be written as sum of symmetric and skew symmetric.
matrix. आप कहेंगे सर ये क्या है? चलिए इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ कि जैसे कोई भी अगर स्क्वायर matrix ए है उसको हम एज ए सम ऑफ, इसमें आपकी जो एक्सरसाइज है उसमें भी इस पर बेस्ड क्वेश्चन दिए गए हैं, ठीक है ना। इसको तो मैं यहाँ पर आपको एज ए प्रॉपर्टी लिखा दे रहा हूँ, तो कैसे उसको कन्वर्ट करते हैं या क्वेश्चन में कैसे यूज होता है, इसके थ्रू आप उसको याद रख सकते हैं। आप मुझे ये बताइए ए प्लस ए डैश आपका क्या होगा? ऑब्वियसली अभी अभी मैंने प्रूव किया symmetric, ठीक है ना। अगर उसमें आप हाफ का मल्टीप्लाई भी कर देते हैं, अगर किसी भी matrix में suppose that A plus A dash है या कोई भी matrix है, सपोज that मैंने कोई symmetric matrix लिखा है यहाँ पर वन टू फाइव फाइव, ठीक है ना। अगर ये symmetric है, आसानी समझ सकते हैं कि डायगोनल में कुछ भी लिखिए आप यहाँ पर, तो अगर हम टू का मल्टीप्लाई कर दें, टू ए कर दिया, तो भी ये आपका टू फाइव जा टेन, टू फाइव जा टेन, टू टू जा फोर, ये भी symmetric ही रहेगा आपका। देखिए आप यहाँ पर डायगोनल्स में कुछ भी है, आपके जो नॉन डायगोनल एलिमेंट्स यानी कॉन्जुगेट के प्लेसेस पर टेन टेन लिखा हुआ, बड़ी आसानी समझ सकते हैं। यही मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर ए प्लस ए डैश, जो कि अभी मैंने इससे पहले वाला जो पॉइंट था उसमें प्रूव किया था, ए अगर कोई भी स्क्वायर matrix है तो ए प्लस ए डैश हमारा क्या होगा, symmetric matrix होगा। तो half A plus A dash A भी symmetric हो जाएगा, और ए माइनस ए डैश जो है आपका वो क्या है, skew symmetric matrix है, skew symmetric, ठीक है ना। तो अगर हम हाफ का मल्टीप्लाई कर देंगे अब भी ये skew symmetric रहेगा, और दोनों का जो सम अगर हम करेंगे तो आप चेक कर सकते हैं, इसको वेरीफाई करके ये एक इक्वल आएगा, क्योंकि हाफ ए डैश और माइनस हाफ ए डैश ये कैंसिल हो जाएगा आपका, हाफ ए और हाफ ए किसके इक्वल आ जाएगा, एक इक्वल आ जाएगा। तो इस properties को भी आप ध्यान रखिएगा, क्योंकि कुछ क्वेश्चन एक्सरसाइज में दिए गए हैं जो कि नेक्स्ट वीडियो में उन क्वेश्चंस को भी डिस्कस करूंगा। यहाँ पर अभी इसका सारा कॉन्सेप्ट मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा इस properties का हम यूज करेंगे। क्लियर? यानी कि किसी भी स्क्वायर matrix को, कोई भी स्क्वायर matrix दिया हो, यानी कोई स्क्वायर matrix दिया होंगे और क्वेश्चन में लिखा होगा इसको as a sum of symmetric और skew symmetric आप लिखिए, तो इस properties का हम यूज कर सकते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट नंबर हमारा आता है, जो भी नंबरिंग है वो यार करते जाइएगा इसमें। Number next, determinant value of odd order skew symmetric matrix is zero, ठीक है ना। नंबर फोर है आई होप, I think. यानी कि ऑड ऑर्डर क्या है, जैसे अगर किसी भी डिटर्मिनेंट का ऑर्डर अगर आपका skew symmetric matrix दिया हुआ है, ठीक है ना, skew symmetric matrix, और उसका अगर ऑर्डर जो है वो क्या है, ऑड है, यानी वन ऑर्डर है, थ्री ऑर्डर है, फाइव ऑर्डर है आपका, तो उस डिटर्मिनेंट की वैल्यू जीरो हो जाती है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं आपसे कि चलिए एक एग्जांपल के थ्रू, चलिए प्रॉपर्टी बता रहा हूँ एग्जांपल तो, क्योंकि जब आप डिटर्मिनेंट पढ़ेंगे ना एक्सपेंडेशन उसको तब आएगा, क्योंकि टू ऑर्डर तो हम लिख नहीं पा रहे हैं यहाँ पे, टू ऑर्डर तो हमें लिखना नहीं, क्योंकि टू ऑर्डर का अगर हम लिखते हैं, क्योंकि अभी आपको क्या है कि टू ऑर्डर का डिटर्मिनेंट कोई एक्सपेंड करना आता है, जैसे टू ऑर्डर का लिखा हुआ है टू थ्री फोर फाइव, इसको तो एक्सपेंड कर लेते हैं, बट अगर थ्री ऑर्डर का लिखा हुआ कोई भी determinant two three five six seven nine three two one अगर ऐसे लिखा हुआ है तो इसको अभी एक्सपेंड करना है, अभी आपको नहीं पता, बट डिटर्मिनेंट चैप्टर जब आप पढ़ लेंगे तो इसको भी एक्सपेंड करना आपको आ जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैं इसको प्रूफ ना प्रॉपर्टीज के थ्रू कर दे रहा हूँ, प्रॉपर्टीज के थ्रू। प्रॉपर्टीज हमारी क्या है, प्रूफ अगर इसका मुझे करना है तो हम जानते हैं किसी भी <clears throat> सपोज that कोई भी अगर मैट्रिक्स दिया हुआ है तो वो मैट्रिक्स आपका जो है वो, अच्छा चलिए अगर skew symmetric matrix है इसको ऐसे करते हैं, ए डैश जो होगा वो माइनस ए के इक्वल हो जाएगा, यस और नो, ठीक है ना। इसको मैं प्रूव कर रहा हूँ, कोई एग्जाम्पल नहीं ले रहा हूँ, पर्टिकुलर एग्जाम्पल लूंगा तो मे बी पॉसिबल कि हो सकता है वो उस एग्जाम्पल के लिए हो जाए और आपको लगे कि नहीं, इसीलिए मैं इसको प्रूव कर दे रहा हूँ। और दूसरा रीजन ये भी है इसका कि अभी थ्री ऑर्डर का आपको डिटर्मिनेंट जो है वो एक्सपेंड करना भी नहीं आता है, ठीक है ना। डिटर्मिनेंट चैप्टर जो है उसके बाद है, और अगर आता है तो इसको आप एक्सपेंड करके बड़ी आसानी से देख सकते हैं कि ऐसा ही होना है, ठीक है ना। अगर skew symmetric matrix दिया हुआ है तो A dash equal to minus है, हमने बोथ साइड डिटर्मिनेंट अप्लाई कर दिया, इधर भी और इधर भी अप्लाई कर दिया, ठीक है ना। अच्छा यहाँ पर ए डैश को हम डिटर्मिनेंट ऑफ ए लिख सकते हैं और यहाँ पर इसको हम माइनस डिटर्मिनेंट ए लिख सकते हैं। ये माइनस कैसे बाहर आ गया मैं आपको बता दूं, माइनस ऐसे बाहर आ गया कि अगर सपोज टू थ्री माइनस फाइव कोई मैं यहाँ पर skew symmetric matrix ही लिखता हूँ, ठीक है ना, जीरो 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 थ्री तो यहाँ पर माइनस थ्री हो जाएगा, माइनस फाइव है तो यहाँ पर फाइव हो जाएगा, और आपका अगर यहाँ पे नाइन ले लिया या तो यहाँ पर माइनस नाइन हो जाएगा। ये हमने क्या किया, यहाँ पर कोई भी एक थ्री ऑर्डर का डिटर्मिनेंट लिख दिया हमने skew symmetric, ये skew symmetric डिटर्मिनेंट हो गया आपका। अब अगर आपका माइनस कॉमन लेते हैं तो डिटर्मिनेंट में माइनस कॉमन लेने का जो रूल है, देखिए डिटर मैट्रिक्स में क्या होता है, मैट्रिक्स में ईच एलिमेंट के साथ माइनस लेना पड़ता है, बट यहाँ पर क्या है कि अगर आप इसको सपोज that ये डिटर्मिनेंट ए हमारा, अगर आप इसमें से माइनस कॉमन लेंगे तो आर वन से माइनस कॉमन लेंगे, ये आ गया बाहर माइनस कॉमन, तो ये जीरो माइनस थ्री और आपका फाइव बन जाएगा, ठीक है ना। फिर से आपने इसमें से माइनस कॉमन लिया, अगर आप माइनस कॉमन ले रहे हैं तो आपको आर वन से ले रहे हैं, फिर are to से अलग लेना पड़ेगा, ऐसा नहीं कि सारे आर से आप एक साथ ले लें सारे एलिमेंट से। फिर से अगर हम माइनस ले रहे हैं तो फिर ये माइनस आएगा आपका थ्री जीरो नाइन, ये फिर हम माइनस कॉमन ले रहे हैं तो फिर से ये माइनस आ जाएगा, इंटू में आएगा माइनस फाइव माइनस नाइन और जीरो। यानी कि डिटर्मिनेंट्स में अगर आप किसी नंबर का मल्टीप्लाई करते हैं या कॉमन लेते हैं तो वो किसी एक रो में आप कर सकते हैं, ठीक है ना। अगर एक से ज़्यादा रो में करेंगे, अगर सपोज that मैंने एक रो में किया, जैसे माइनस कॉमन लिया तो हम किसी एक रो या एक कॉलम से हम ले सकते हैं माइनस कॉमन। अगर फिर से माइनस कॉमन लिया तो डेफिनेटली, और ये भी ध्यान रखना कि अगर आप रो से कॉमन ले रहे हैं तो फिर आपको सेकंड भी आपका माइनस कॉमन जो है वो रो से ही आएगा। ऐसा नहीं है कि इसमें से रो से ले लिया और इसमें से कॉलम से ले लिया, ऐसा नहीं करना है इसमें, ये सारी प्रॉपर्टीज ना ये आपको पता लग जाएंगे, हम आपको बता दें जब आप डिटर्मिनेंट्स पढ़ेंगे तब। ये तो मैं थोड़ा सा आपको बता दे रहा हूँ फ्रॉम दिस, वैसे तो मैं इसको डायरेक्ट भी लिखवा सकता था या इसको ड्रॉप भी करा सकता था, बट इस प्रॉपर्टीज को आप ध्यान रखिएगा, मैंने बता दिया यहाँ मैट्रिक्स में इसको। तो अब माइनस कॉमन अगर हम किसी, अगर आपका skew symmetric है और डिटर्मिनेंट का सिंबल लगा हुआ और अगर हम माइनस कॉमन लेते हैं, अगर ये माइनस कॉमन लिया तो अगर थ्री ऑर्डर का अगर ये डिटर्मिनेंट है या वन ऑर्डर का डिटर्मिनेंट है तो माइनस की पावर वन या थ्री या फाइव ही लिखा जाएगा यहाँ पर, और वो क्या होगा कि वो वन माइनस ही बनेगा। अगर ये टू ऑर्डर का होता, सपोज that ये टू इंटू टू ऑर्डर का डिटर्मिनेंट होता, तो माइनस अगर हम कॉमन लेते हैं किसी भी डिटर्मिनेंट से तो वो माइनस का स्क्वायर हो जाता है। और इसीलिए यहाँ पर जो है ना वो ऑड ऑर्डर लिखा हुआ है कि ऑड अगर ऑर्डर है तभी माइनस कॉमन आएगा, इवन ऑर्डर होगा तो माइनस कॉमन ही नहीं आएगा। तो फिर क्या है, माइनस का square determinant A equal to determinant A मिल जाएगा और वहां से कुछ मतलब मीनिंग ही नहीं निकलेगा उसका। ओके, तो यहां से क्या है कि माइनस की because of यहां पर थ्री ऑर्डर का है तो जब हम माइनस कॉमन लेंगे तो R one R two R three से तीन बार में कॉमन लिया जाएगा या C one C two C three से लिया जाएगा, what ever, कोई भी आप ले सकते हैं। तो वो क्या है कि बाहर कॉमन आने के बाद अगर ऑड ऑर्डर है तो वो माइनस बन जाएगा। तो यहाँ पर मैं यहाँ पर लिख भी देता हूँ आपके लिए, थोड़ा सा मैंने एक्सप्लेन करने की कोशिश की आपको यहाँ पर, जिससे आप समझ सकें इसको। और बाकी का जब आप डिटर्मिनेंट चैप्टर पढ़ेंगे तो क्योंकि symmetric और skew symmetric आप यहीं पर पढ़ रहे हैं और वहाँ पर इस डिटर्मिनेंट में symmetric या skew symmetric नहीं पढ़ाया जाएगा, इसीलिए मैंने इस प्रॉपर्टीज को यहीं पर ऐड कर दिया, आप इसको याद रख सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर रीजन जो है ये ऐसा माइनस हमने क्यों बाहर किया, ऐसा नहीं है कि माइनस हमने ऐसे ही डायरेक्ट बाहर कर लिया, इसका रीजन ये था कि as A is odd order determinant, यानी कि जो आपका ये है ये आपका ऑड ऑर्डर का डिटर्मिनेंट है, सो that's why. अगर इवन ऑर्डर होता तो स्क्वायर लग जाता। अब इसको अगर आप ट्रांसफर करेंगे तो determinant A plus determinant A equal to zero, यानी two determinant A equal to zero, यानी determinant A equal to zero. तो यहाँ पर यही लिखा हुआ है कि अगर आपका यहाँ पर डिटर्मिनेंट वैल्यू, डिटर्मिनेंट वैल्यू है ना किसकी, odd order skew symmetric matrix की, यानी यहाँ पर ए क्या है, ऑड ऑर्डर का skew symmetric matrix है आपका, ठीक है ना। तो यहाँ पर इसकी वैल्यू क्या हो जाती है, जीरो हो जाती है। इसको आप जो है वो याद रख सकते हैं, ठीक है ना। उसके बाद नेक्स्ट प्रॉपर्टीज और थोड़ा सा बची हुई है, वो मैं आपको थोड़ा सा जल्दी जल्दी से एक्सप्लेन कर दे रहा हूं। Next, if A and B are square matrix and if A and B are symmetric, ठीक है ना, अगर वो symmetric भी है तो नंबर वन प्रॉपर्टी आपका A B plus B A, because of A और बी स्क्वायर मैट्रिक्स तो ए बी और बी ए दोनों डिफाइंड होगा, ठीक है ना, is symmetric.
ये आपका क्या हो जाएगा, symmetric हो जाएगा। अब फिर से वही बात आती है, ठीक है ना। अच्छा, पहली चीज़ इसमें ध्यान रखिएगा कि अगर ए और बी symmetric matrix है तो यहाँ पर ही लिख दे रहा हूँ, ध्यान रखिएगा A dash equal to A हो जाएगा और बी डैश इक्वल टू क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। ये आपका गिवन है, इसको ध्यान रखिएगा। ओके, अब ये symmetric matrix आपको प्रूव करना है कि आपका symmetric matrix. तो अब क्या करने वाले, किसी भी मैट्रिक्स को symmetric या skew symmetric पता करना है तो उसका Transpose निकालिए, यानी A B plus B A का Transpose निकालने वाले हैं यहाँ पर हम, ठीक है ना। अब डैश का अगर मल्टीप्लाई होता है आपका तो we can write A B dash plus B A dash, यानी प्लस है तो हम इसको जो है डैश को डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर सकते हैं, A B dash plus B A dash. Property, ये कौन सी प्रॉपर्टी यूज हुई है, मैंने आपको बताया था ए प्लस बी का अगर Transpose निकालना है तो A dash plus B dash लिख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है ना, ये प्रॉपर्टी यूज हुई है। अब फिर से ये मल्टीप्लाई हो रहा है तो रिवर्सिबल लॉ अप्लाई हो जाएगा, यानी B dash A dash plus ये ए डैश बी डैश। ये प्रॉपर्टी हमने कौन सी यूज की है, आपको पता है कि अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो फिर ये रिवर्सिबल लॉ अप्लाई हो जाता है, ये पता होना चाहिए आपको। अब because of B dash B के इक्वल है और ए डैश ए के इक्वल है तो वी कैन राइट ये, और आप देखिए इसको A B plus B A लिख सकते हैं, यानी A B plus B A का जो Transpose है वो A B plus B A के इक्वल हो जाएगा। सो दैट्स वाई, ठीक है ना, A B plus B A हमारा क्या होगा, symmetric matrix होगा। इसके बाद नेक्स्ट नंबर आपका आता है ए बी माइनस अगर बी ए लिखा हुआ है, ठीक है ना, अगर A B minus B A, ये आपका skew symmetric हो जाएगा, ध्यान रखिएगा इसका। ये यहाँ पर skew symmetric होगा, बट आप ऐसा नहीं है ए और बी symmetric हैं तभी ये skew symmetric होगा, यहाँ पर skew symmetric मत करिएगा। यानी ए और बी कोई आपके स्क्वायर मैट्रिक्स दिए गए हैं और ए और बी आपके symmetric matrix हैं, तो A B plus B A है, A B plus B A देखिए मैं आपको बता दूं स्क्वायर मैट्रिक्स है, इसीलिए बी ए भी डिफाइंड होगा, इसको चेक करने की जरूरत नहीं है, मैंने बताया था पहले आपको। और वहाँ पर A B plus B A symmetric हो जाएगा और A B minus B A जो होगा वो आपका skew symmetric हो जाएगा। देखिए सेम प्रॉपर्टी यहाँ पर, बस थोड़ा सा मैं चेंज कर दे रहा हूँ, आपका ये अप्लाई हो जाएगा, यहाँ पर आपका माइनस हो जाएगा अप्लाई, और यहाँ पर माइनस अप्लाई हो जाएगा because of आपके symmetric और symmetric matrix दिए हुए ए और बी। अब यहाँ पर देखिए ये A B minus B A लिखा हुआ है, ये B A minus A B है, तो माइनस अगर आप कॉमन लेंगे तो आपका ए बी माइनस बी आ गया, यानी A B minus B A का dash, A B minus B A क्या होगा, कोई मैट्रिक्स होगा और उसका Transpose, अगर उसी मैट्रिक्स के माइनस साइन के अगर इक्वल आता है तो वो हमारा क्या हो जाएगा, skew symmetric हो जाएगा, ठीक है ना। ये कुछ प्रॉपर्टीज थी जो मैंने यहाँ पर आपको एक्सप्लेन कर दी। I hope कि ये लेक्चर जो है वो आपको समझ में आया होगा, ये वीडियो समझ में आया हो, और अगर ये वीडियो समझ में आया है आपको तो फिर मैं फिर से कहूँगा इसको लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you.